तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो। अगर इस वाले क्वेश्चन को देखोगे तो यहाँ पे टू आइडेंटिकल ग्लास है और आर equiconvex लेंस है जिसका focal लेंथ हर एक का एफ दिया हुआ है। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ोगे तो आधा प्रॉब्लम तो वहीं पे सॉल्व हो जाएगा। दोनों कांटेक्ट में रखे हैं equiconvex लेंस। equiconvex मतलब वो होता है जिसका रेडियस ऑफ कर्वेचर इक्वल होता है। उनके बीच का जो स्पेस है वो फिल कर दिया गया पानी से, वाटर, जिसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 4.3। तो focal length of this combination ये हमें निकालना है। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन को समझते हैं। क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि अगर अपने पास ये एक्सिस है, लाइन है, सीधी लाइन, और यहाँ पे अपने पास दो कन्वेक्स लेंस है जो कि इक्वी है और वो एक दूसरे के करीब रखे हुए, एक दूसरे को टच करके रखे हुए हैं। This are the convex lens. और इनके बीच का जो स्पेस है वो मैं किसी वाटर से इनके बीच का स्पेस, ये जो स्पेस है एक मैंने फ्लूइड से फिल कर दिया, और जैसे ही मैंने ये फ्लूइड से फिल कर दिया तो ये पूरा कॉम्बिनेशन, ये जो पूरा कॉम्बिनेशन जनरेट हो गया, इस पूरे कॉम्बिनेशन की मुझे focal लेंथ निकालनी है। मतलब मैं एक ये कहा तो ये तीनों को जोड़ोगे, इन तीनों को जोड़ोगे तो एक सिंगल लेंस मिलेगा और उसका हमें निकालना। बात समझ में आ रहा? इन तीनों को अगर मैं जोड़ता हूँ तो एक सिंगल लेंस मिलेगा, उसकी इक्विवेलेंट हमें निकालनी है, ठीक है। तो अगर मैं देखोगे इनको अगर सेपरेट करके यहाँ से देखोगे, मान लो मैंने तीनों को यहाँ से जोड़ा और एक सिंगल लेंस मिला। अब हमें नहीं पता वो सिंगल लेंस कन्वेक्स है, कनकेव है या प्लेन मिरर है, वो तो फाइनली हमें पता चलेगा आ, इसका focal लेंथ निकालने के, ठीक है। तो अगर मैं इसको स्प्लिट करता हूँ, तीन पार्ट में ब्रेक करता हूँ, तो ये पूरा का पूरा जो कॉम्बिनेशन है वो तीन लेंस से बना है। इसको मैं लेंस फर्स्ट बोलता हूँ, इसके बीच में ये लेंस टू है और ये भी इसके बीच में ये लेंस थ्री है, ठीक है ना। तो लेंस फर्स्ट अपना ऐसे है, कन्वेक्स है। लेंस टू जो है प्लस ये जो लेंस टू है वो कॉन्केव है ऐसा, जिसकी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है। और लेंस जो थ्री है इसको मैं स्प्लिट कर दिया, दूर दूर कर दिया ये है। तो अब हर एक की focal लेंथ, इसकी focal लेंथ एफ वन है, इसकी एफ टू है, इसकी एफ थ्री है। तो अब मेरा टारगेट है इस कॉम्बिनेशन का जो focal लेंथ का लॉजिक ये है, आई होप कि आप फार्मूला पढ़े होंगे, one upon focal length is equal to one upon F one plus one upon F two plus one upon F three, ठीक है ना। तो एफ वन एफ टू ये वाला फार्मूला इस कॉम्बिनेशन पे लगा देंगे तो अपना टारगेट है F one F two F three की कैलकुलेशन करनी। तो सबसे पहले अगर मैं एफ वन की कैलकुलेशन करूँ फॉर F one F one की कैलकुलेशन करने के लिए one upon focal length F one refractive index mu minus one और one upon R one minus one upon R two ठीक है ना? तो अगर आप रे इधर से डाल रहे हो, रे इधर से डाल रहे हो तो ये वाली जो लेंस है, जो पहली वाली लेंस है, इसकी रेडियस ऑफ कर्वेचर ये आर है और ये भी आर है, ठीक ना? और ये जो आर है, अगर आप रे इधर से डालोगे तो ये वाली आर पॉजिटिव होगी, क्योंकि ये रे के सॉरी ये वाली निगेटिव होगी और ये वाली क्या होगी, ये वाली जो आर पहली वाली जो आर है वो पॉजिटिव होगी, ये निगेटिव होगी बच्चों, क्योंकि आप साइन कन्वेंशन याद होगा, क्योंकि ये वाला जो है कर्वेचर इधर पड़ेगा और दूसरा वाला कर्वेचर इधर पड़ेगा, तो रे की डायरेक्शन में जाते हैं तो पॉजिटिव लेते हैं, रे के अपोजिट निगेटिव लेंगे। तो वन अपन एफ वन की जो वैल्यू है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स डालो यहाँ से three by two minus one और one upon R one, R one ये पहला है जिसकी वैल्यू आर है, इक्वी है ना, आर है जो कि प्लस है, तो वन अपन आर और ये माइनस और माइनस वन अपन आर, तो यहाँ से जो हमें मिलेगा दैट इज़ यहाँ से वन बाई टू और यहाँ से टू अपन आर मिलेगा, तो टू टू ख़त्म हो गया, तो एफ वन की जो वैल्यू है आर के बराबर आ गया। अगर एफ वन आर है तो सिमिलरली मैं यहाँ पे लिख दूँ प्यारे बच्चों, सिमिलरली जो एफ टू है वो भी आर ही होगा, तो अगर एफ वन आर है तो एफ टू भी आर होगा। अब अपना अपना क्लियर हो गया, ठीक है ना, अपना एफ थ्री इसका निकालना, एफ टू निकालना, ठीक है ना। नहीं अगर आपको विश्वास होता है तो ये आप रे इधर से डाले हो और ये एफ थ्री है, तो रे अगर आप इधर से डालोगे तो दोबारा ये तो यही वाला तो लेंस स्ट्रीट होगा ना भाई, ये आर वन हो जाएगा और ये are to हो जाएगा, तो ये सेम लेंस हो गया। अब जो एफ टू है वो कुछ ऐसा है, ये वाला ऐसा कर्वेचर, तो इसका जो कर्वेचर है ए भी आर है, तो ये आर वन पड़ेगा क्योंकि रे इधर से पड़ रहा है और ये पॉजिटिव होगा, और ये जो है वो are to होगा, जो कि ये कर्व इसका इस साइड है, रे की डायरेक्शन में है जिधर रेड आ रही है, तो ये ये अपना सॉरी ये पॉजिटिव होगा, और जो पहला वाला है क्या कर रहा हूँ यार, ये जो है ये निगेटिव होगा, ठीक ना, ये निगेटिव होगा, ठीक है ना, आर वन, क्योंकि ये रे के अपोजिट इसका कर्वेचर इधर पड़ेगा। और जब इस पर फार्मूला लगाओगे तो वन अपन एफ थ्री की जो वैल्यू आ जाएगी वो म्यू कितना था, म्यू था इसका फोर बाई थ्री और minus one, one upon R one, तो आर वन निगेटिव है तो माइनस आर और माइनस वन अपन आर. तो अब इसको मैं सॉल्व करता हूँ, तो अगर मैं इसको सॉल्व करता हूँ तो देखो कितना आता है, तो यहाँ से आ जाएगा वन बाई थ्री और यहाँ से माइनस टू बाई आर, यहाँ से टू बाई आर मतलब माइनस यहाँ से टू अपान थ्री आर, तो यहाँ से जो एफ थ्री की एफ थ्री की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी minus three R by two, और थ्री आर बाई टू को मैं लिख सकता हूँ थ्री एफ अपान टू, क्योंकि आर और एफ आपस में बराबर है, आर और एफ आपस में इक्वल है। तो अगर आर और एफ आपस में इक्वल है, अब कुछ नहीं करना है, इस कॉम्बिनेशन को क्या करना है, ऐड कर लेना है, कलेक्ट कर लेना है। तो नेट जो एफ बनेगा तो one upon F plus one upon F, और यहाँ से वन अपान एफ थ्री की जो वैल्यू है वो minus two upon three F है, आर और एफ बराबर है, तो फाइनली ये टू अपान एफ बनेगा और ये minus two upon three F बनेगा, और यहाँ से थ्री से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा सिक्स और सिक्स ये फोर, तो फोर अपान यहाँ से थ्री एफ, तो फाइनली जो एफ की वैल्यू आ जाएगी वो आ रही है plus four upon three F. Plus four upon three F का मतलब ये है, सॉरी प्लस यहाँ से जो एफ की वैल्यू आ जाएगी plus three F by four, तो plus three F by four की जो फाइनल लेंस बनेगा वो कॉन्केव लेंस बनेगा जिसकी फोकल लेंथ इतनी होगी। तो इस लॉजिक से अपना देखो, इस लॉजिक से कौन सा ऑप्शन अपना डी ऑप्शन सही रहा। मतलब इन तीनों को अगर मैं जोड़ूंगा तो यहाँ एक लेंस मिलेगा जो कि कॉन्केव होगा क्योंकि फोकल लेंथ इसका पॉजिटिव आ रहा है। Thank you.